As Salam u alaikum Dosto, welcome back to our channel SherEAli. तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, Ramzan का महीना शुरू हो चुका है और हमारे सभी वीडियोस जो हैं अब Ramzan से रिलेटेड ही बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमने हमारे पिछले दो वीडियोस में RamzankiFazilat और उसके चांद को देखने की फ़जीलत के बारे में बयान फरमाया है, आज हम बात करेंगे QuranpadhnekiFazilat के बारे में। हाँ जी दोस्तों, तो आज का हमारा टॉपिक यही है, QuranpadhnekiFazilat। पर पहले जिसने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसे लाइक करें और बेल आइकन पे ज़रूर हिट करें ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे पिछले दो वीडियोस भी देख सकें तो उसके लिए आपको जो लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आज का हम वीडियो अपना स्टार्ट करते हैं जिसका टॉपिक है QuranpadhnekiFazilat। Quran पाक Allah ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल फरमाई। Quran पाक दुनिया में नाज़िल हुई चौथी और आखिरी आसमानी किताब है। Allah फरमाता है कि तुम Quran पढ़ो, क्योंकि Quran वो अज़ीम किताब है जिसमें Allah ने हर चीज़ का बयान फरमाया है। इस दुनिया से के बनने से लेकर इस दुनिया के ख़ात्मे तक आखिरत के सभी बयान अता बयान फरमाए हैं। हुज़ूर फरमाते हैं कि तुम Quran पढ़ो, Quran को बावज़ू पढ़ा करो। Quran को पढ़ने से पहले उसे अपने सीने से लगाओ। Quran को अपने सीने से लगाने से तुम्हारा कल्ब रोशन होगा, तुम्हारा कल्ब रोशन होगा, उससे तुम्हारी दुनिया रोशन होगी। Quran पढ़ोगे तो कब्र में रहमत होगी। Quran पढ़ोगे तो आखिरत में कामयाब हो जाओगे। Quran पढ़ोगे तो जन्नत के दावेदार हो जाओगे। Quran का एक हुर्फ पढ़ने पर Allah अपने बंदों को दस नेकियां अता फरमाता है। और Ramzan ने Allah Ramzan में Allah ने हर नेकी का सवाब सत्तर गुना बढ़ा दिया है। यानी आप Ramzan में Quran का एक हुर्फ पढ़ोगे तो आपको सत्तर नेकी की जगह सात सौ नेकियां मिलेंगी। इंशाअल्लाह Quran खुद भी पढ़ें और घर में दूसरों को भी पढ़ाएं। जिस शख्स को Quran पढ़ना नहीं आता वह बावज़ू होकर Quran को अपने सीने से लगाकर उसके हर हुर्फ पर उंगली फेरते हुए Quran मजीद को देखे। इससे आपको Quran को देखने और छूने का सवाब मिलेगा। Allah फरमाता है कि मेरी किताब Quran को देखना, पढ़ना और सुनना सवाब का काम है।
जब Quran पाक पढ़ने वाले शख्स का इंतकाल होता है तो कब्र में मुनकर नकीर आते हैं, तो Quran वहाँ बाज़ाहिर हालात में आकर मुनकर नकीर से फरमाता है कि ये शख्स तो रोज़ Quran की तिलावत किया करता था, इसने मुझे पढ़ा है। इंशाअल्लाह मुनकर नकीर उस, उस शख्स पर अल्लाह के हुक्म से नरमी से पेश आएंगे। हमें अपने अंदर Quran पढ़ने की आदत डालनी चाहिए। अगर हम इसके आदी नहीं हैं तो हमें छोटे छोटे बेबी स्टेप्स लेकर धीरे धीरे Quran को पढ़ने की आदत डालनी चाहिए। पहले एक वर्क से शुरू करें, एक पेज से शुरू करें और फिर धीरे धीरे करके एक रुकू, एक पारा और ज़्यादा से ज़्यादा Quran को पढ़ने की कोशिश करें। जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा Quran को पढ़ने की कोशिश करें। इंसान को हर साल Ramzan में कम से कम एक Quran तो पढ़ना ही चाहिए। अल्लाह फरमाता है कि Quran में शिफा भी है, Quran में रहमत भी है, Quran बरकत भी है। Quran में बीमारियों से शिफा के लिए बेशुमार दुआएं हैं, Quran में मौजूद दी हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स किसी बीमार शख्स पर सात मर्तबा सूरे फातिहा को पढ़कर दम करे तो अल्लाह उसे बीमार शख्स को शिफा अता फरमाएगा। Quran को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए। उलमाए इकराम फरमाते हैं कि तजबीर सीखें, यानी Quran को सही तरह पढ़ना सीखें। कोई भी हुर्फ गलत पढ़ने से उसके मायने बदल जाएंगे और Quran को गलत पढ़ना ये जायज़ नहीं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सही तरीका बताया है Quran पढ़ने का, उसी तरह से Quran पढ़ोगे तो कामयाब हो जाओगे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Quran को पढ़ने और सुनने दोनों को पसंद फरमाते थे, यानी Quran पढ़ना और सुनना दोनों ही सुन्नत मुबारका है। Quran मजीद अच्छी आवाज़ में पढ़ने से अल्लाह उस बंदे पर रहमत की निगाह डालता है। यह अच्छी आवाज़ में Quran पढ़ना मतलब Quran को सही तरीके से पढ़ना है। हुज़ूर फरमाते हैं कि Quran को अपनी आवाज़ से ज़ीनत दो। तो अल्लाह हम सभी को अपने हबीब के सदक़े सही तरह से Quran पढ़ने और सुनने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने जाना कि Quran पढ़ने की क्या फ़जीलत है और क्या नेकियां, क्या सवाब मिलता है Quran पढ़ने से। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि Ramzan में हर नेकी का सवाब सत्तर गुना जाता है। तो आइए इस माह Ramzan हम कोशिश करें कि अपने घरों में ज़्यादा से ज़्यादा Quran की, की तिलावत करें।
खुद ही और साथ में अपने घर के सभी लोगों को Quran की तिलावत करने की आदत बनाएं। तो दोस्तों, तो आइए हम सब कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा Quran पढ़ें और अल्लाह की इबादत करें, और जो भी इबादत हम अल्लाह की करते हैं उसका इसाले सवाब हम अपने मरहूमों तक भी पहुंचाएं, ताकि हमारे साथ साथ उनकी रूहों को भी सुकून पहुंचे। तो दोस्तों, बस यही था हमारा आज का वीडियो। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो उसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो को दूसरों तक पहुंचाने की भी कोशिश करें। आपको हमारे सभी जो वीडियोस हैं Ramzan से रिलेटेड, उनका सभी का लिंक जो है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आसानी से मिल जाएगा। तो उन्हें देखें, उन पर अमल करने की कोशिश करें और अपने घर परिवार में भी सबको उस पर अमल करने की बात बताएं।